आज हम सामान्य शिक्षक दक्षता परीक्षा के टेस्ट पेपर टू के सौ सवालात को देखेंगे। क्वेश्चन नंबर एक से लेकर सौ तक के सॉल्यूशन और एक्सप्लेनेशन आपको देंगे। दोस्तों, ओ एम आर आधारित हमारे टेस्ट सीरीज में सम्मिलित होने के लिए आप हमसे संपर्क करें seven six three one three one four nine four eight पर। Call WhatsApp करके आप सम्मिलित हो सकते हैं। प्रत्येक शाम ढाई से साढ़े चार ओ एम आर शीट पर सौ प्रश्न आपको खुद से सॉल्व करने हैं और मेरे व्हाट्सएप पर भेजने हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी पश्चिमी हिंदी की बोली नहीं है? बुंदेली, ब्रजभाषा, कन्नौजी ये सब पश्चिमी हिंदी की बोली है। बघेली पश्चिमी हिंदी की बोली नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दूसरा, तालाब मूर्धन्य स दंती स ह ये सब कौन से व्यंजन कहलाते हैं? व्यंजन कई प्रकार के होते हैं, लेकिन तालाब श मूर्धन्य स दंती स ह को संघर्षी व्यंजन कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है तीन नंबर, शुद्ध वर्तनी का चयन करना है। छह लिखा हुआ है, जो पाँच के बाद आता है उसका शुद्ध वर्तनी हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कपीश में प्रयुक्त संधि विच्छेद कौन है? कपीश, कपाजुर ईश, इसमें जो है स्वर स्वर का मेल हो रहा है, ये दीर्घ संधि है। नेक्स्ट क्वेश्चन है पांच नंबर, ब्रह्मास्त्र का सही संधि विच्छेद क्या होगा? ब्रह्मा जुड़ अस्त्र, ब्रह्मास्त्र का सही संधि विच्छेद होगा। प्रत्युत्पन्नमति शब्द में कौन सा उपसर्ग है? उत्पन्नमति के पहले प्रति लगाकर आप प्रत्युत्पन्नमति शब्द बना सकते हैं, यहाँ उपसर्ग हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है सात नंबर, चौराहा में कौन सा समास है? चौराहा में द्विगु समास है। मजिस्ट्रेट शब्द है, मजिस्ट्रेट शब्द जो है यह एक विदेशी शब्द है, क्योंकि मजिस्ट्रेट इंग्लिश है, इंग्लिश विदेशी भाषा है। भारतीय शब्द का बहुवचन क्या होगा? भारतीय का प्लुरल बनाएंगे तो यह भारतीय हो जाएगा। एक सौ पैंतीस करोड़ भारतीयों की पहली पसंद मोदी सरकार है। इस तरह भारतीयों जो है प्लुरल के रूप में प्रयोग होता है। सच्चरित्र किस मूल शब्द से बना है? सच्चरित्र जो बना है वो चरित्र से बना है, इसमें सत लगता है उपसर्ग तो बनता है सच्चरित्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है ग्यारह नंबर, मुझे किस प्रकार का सर्वनाम है? मैं, मुझे, ये सब जो होता है उत्तम पुरुष होता है, जिससे स्वयं का बोध हो। विकारी शब्द की पहचान करनी है। आज, यथा, परंतु, लड़का। विकारी शब्द उस शब्द को कहते हैं जो सब्जेक्ट के रूप में प्रयोग होता है, अपना मीनिंग देता है, किसी के साथ जुड़कर नहीं मीनिंग का मोहताज होता। जैसे लड़का जो होता है विकारी शब्द होता है, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण ये सब विकारी शब्द होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शेर का पर्यायवाची क्या होगा? शेर का जो पर्यायवाची होता है वह केसरी होता है। शावक शेर के बच्चे को कहते हैं। चीता, नृसिंह ये सब अलग अलग प्रजाति है। ब्रह्मा का विलोम होगा। विलोम का मतलब होता है उल्टा। जीव जो होता है ब्रह्मा का विलोम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है पंद्रह नंबर, शत्रुओं की हत्या करने वाले को क्या कहते हैं? शत्रुघ्न कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है सोलह नंबर, सरल वाक्य का चयन करना है। सरल वाक्य की पहचान यह है कि उसके बीच में कोई किंतु परंतु बट प्रॉब्लम नहीं आएगा। सरल वाक्य में क्रिया विशेषण नहीं आएगा क्योंकि सरल वाक्य में कोई एक्स्ट्रा शब्द की आवश्यकता नहीं है, इसमें कोई कॉमा नहीं आएगा। सुबह हुई और वह आ गया, यह केवल एक ही वाक्य है, एक ही बात को प्रकट करता है, इसलिए यह सरल वाक्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है विरोध करना के लिए सही मुहावरा क्या है? सिर कटाना, सिर झुकाना, सिर चढ़ाना, सिर उठाना। सिर उठाना का मतलब होता है विरोध करना। गुरु गुड़ चेला चीनी का अर्थ क्या होता है? आम बोलचाल में भी इस लोकोक्ति का प्रयोग करते हैं। गुरु अगर चेले से पीछे छूट जाए, गुरु से भी आगे उसका चेला चला जाए तो कहा जाता है कि गुरु गुड़ रह गया, चेला चीनी बन गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्रोध किस रस का अस्थायी भाव है? क्रोध का मतलब होता है गुस्सा। यह जो होता है रौद्र रस का अस्थायी भाव होता है। जहाँ उपमेय अनेक उपमानों की शंका होती है, यह कौन सा अलंकार होता है? अलंकार कई प्रकार के होते हैं, लेकिन संदेह अलंकार में उपमेय में अनेकों उपमानों की शंका होती है। शंका संदेह एक ही होता है। आप याद इस तरह भी कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है रामधारी सिंह दिनकर को भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार कब प्राप्त हुआ? रामधारी सिंह दिनकर को ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है उनकी रचना उर्वशी पर दिया गया था। जन्म बाधा की पात्र गुड़िया किससे पत्र लिखती है? जन्म बाधा आपके पाठ्य पुस्तक का पाठ है, इसकी एक पात्र है गुड़िया या प्रधानमंत्री को पत्र लिखती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है शक्ति और क्षमा के लेखक कौन हैं? शक्ति और क्षमा के लेखक रामधारी सिंह दिनकर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है देवव्रत ने दशराज की क्यों मान ली? देवव्रत दशराज की इसलिए मानता है कि अपने पिता को वह सुखी देखना चाहता है। दादा दादी के साथ हैं एक क्या है? दादा दादी के साथ आपके पाठ्य पुस्तक का एक पाठ है, यह एक कहानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक व्यक्ति ने राशन की दुकान से तीन बटा चार किलो चीनी, एक बटा टू किलो शक्कर खरीदे। उसने दो बटा तीन किलो चीनी खाई, उसके पास कितनी चीनी बची? तीन बटा चार और एक बटा टू को आप जोड़ देंगे, जो आएगा उसमें से दो बटा तीन घटा देंगे। आइए हम इसे सॉल्व करते हैं। सबसे पहले हम जो है लघुत्तम लेंगे चार तीन दो का, चार तीन दो का जब लघुत्तम लेंगे, दो दूनी चार, दो एकम दो, तीन दूनी छः दूनी बारह, बारह एल सी एम आएगा, चार तिया बारह तिया नौ जोड़ दो छक्के बारह एक माइनस तीन चौके चार दूनी आठ, नौ छः पंद्रह में से आठ जाएगा तो सात बट्टा बारह, ऑप्शन ए सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी सेवन नंबर, इसमें जो है ब्रैकेट के अंदर सॉल्व करके भाग देना है दूसरे ब्रैकेट से। आइए इसे हम सॉल्व करते हैं। सबसे पहले four point six two point five को गुना करेंगे क्योंकि बोर्ड मास में गुना का काम पहले होता है। फोर पॉइंट सिक्स को आप टू पॉइंट फाइव से गुना कीजिए, पच्चीस छक्के डेढ़ सौ के जीरो हासिल पंद्रह, पच्चीस चौका एक सौ पंद्रह, दो अंक के बाद हमने दशमलव बैठा दिया, उसमें ये तीन पॉइंट पाँच हम जोड़ देंगे। तीन पॉइंट पाँच जब जोड़ेंगे तो ये जीरो पाँच पाँच दस के जीरो हासिल एक, तीन एक चार एक पाँच एक, यानी पंद्रह प्राप्त होता है। इसे भाग देना है जीरो पॉइंट पंद्रह गुने दस से, दो अंक के बाद पॉइंट आएगा यानी दशमलव समाप्त हो जाएगा। जब आप इसे भाग देना है जीरो पॉइंट फाइव गुने दस से, नियम के अनुसार जो है जब दस से गुना किया जाएगा तो दशमलव जो है दाएं की ओर एक पॉइंट घसकेगा यानी वन पॉइंट फाइव हो जाएगा। नीचे है वन पॉइंट फाइव, ऊपर है पंद्रह, यानी इसे जब भाग देंगे तो दस आएगा क्योंकि पंद्रह से पंद्रह कटेगा, दशमलव के बदले दस आएगा। सही जवाब ऑप्शन ए है। नेक्स्ट क्वेश्चन है पाँच मेज का क्रय मूल्य सात कुर्सियों के क्रय मूल्य के बराबर है। यदि एक मेज का क्रय मूल्य दो सौ दस रुपया है तो एक कुर्सी का क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। यानी पांच मेज जो है बराबर है किसके, सात कुर्सी के, चेयर के। तो एक कुर्सी का क्रय मूल्य हो जाएगा पाँच मेज बट्टा सात, यानी हम मेज की जगह जो है दो सौ दस लिखते हैं एम हटाकर, तो सात या इक्कीस, पाँच या पंद्रह, एक सौ पचास रुपया जो हो गया एक कुर्सी का मूल्य हो गया। एक पाउंड में कितने ग्राम होते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, मैथ का प्रश्न है ये। एक पाउंड में चार सौ चौवन ग्राम होते हैं। क्वेश्चन नंबर तीस है, एक परीक्षा में सत्तर प्रतिशत उम्मीदवार अंग्रेजी में अनुत्तीर्ण होते हैं यानी फेल हो जाते हैं। उत्तीर्ण उम्मीदवारों की संख्या नब्बे है। जब सत्तर प्रतिशत अनुत्तीर्ण हुए तो उत्तीर्ण कितना हुए, तीस प्रतिशत। ये तीस प्रतिशत बराबर है कितने के, नब्बे के। तो परीक्षा में उम्मीदवारों की संख्या यानी सौ प्रतिशत का वैल्यू निकालना है। तीस प्रतिशत नब्बे के है तो एक प्रतिशत कितने के बराबर हो गया, तीस तिया नब्बे, सौ प्रतिशत तीन गुने एक सौ यानी तीन सौ के बराबर है। आइए हम ऑप्शन में तीन सौ तलाशते हैं। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है इकतीस नंबर, एक व्यक्ति ने एक वस्तु तीन सौ रुपये में खरीदी और उसे दस प्रतिशत हानि पर बेच दिया, तो वस्तु का विक्रय मूल्य ज्ञात करें। विक्रय मूल्य यानी कितने में बेचा। तीन सौ की वस्तु थी, दस प्रतिशत हानि पर बेच दिया, यानी कितना हानि हुआ उसको। दस प्रतिशत का मतलब होता है दस बट्टा एक सौ, यानी तीस रुपया हानि के साथ बेच दिया। तीन सौ में खरीदा था, तीस रुपया हानि हुआ। कहने का मतलब ये है कि उसने तीन सौ में तीस कम दो सौ सत्तर रुपये में बेच दिया। बत्तीस नंबर क्वेश्चन है, दो संख्या का एल सी एम और एच सी एफ दिया हुआ है, एक संख्या दे दी गई है, दूसरी संख्या आपको पता करना है। एक फार्मूला होता है कि जब दो संख्या का एल सी एम और एच सी एफ दिया हो तो एल सी एम को एच सी एफ से गुना करके एक संख्या से भाग देके आप दूसरी संख्या प्राप्त कर सकते हैं। बहत्तर को और बारह को जब गुना करते हैं, चौबीस से भाग देते हैं, बारह दूना चौबीस, छत्तीस दूना बहत्तर। सही जवाब है option C. Question number thirty three है, एक वर्ग का परिमाप चौबीस और एक आयत की लंबाई आठ है। वर्ग और आयत का परिमाप बराबर है, आयत का क्षेत्रफल निकालें। सबसे पहले हम पता करते हैं आयत की चौड़ाई, क्योंकि हमें आयत का क्षेत्रफल निकालने के लिए लंबाई चाहिए जो अवेलेबल है, हमें चौड़ाई चाहिए जो पता करना है। आयत का परिमाप होता है टू इंटू में लंबाई प्लस चौड़ाई। लंबाई का वैल्यू हमने पुट कर दिया, चौड़ाई का नहीं किया। इसका परिमाप वर्ग के परिमाप के बराबर है, यानी चौबीस सेंटीमीटर है। आइए हम इसे सॉल्व करते हैं। दो से चौबीस को काटेंगे, बारह मरतबा कट जाएगा। लंबाई प्लस चौड़ाई दिया हुआ है तो बी का वैल्यू जो है बारह माइनस आठ चार आता है। इस प्रकार आप आयत का क्षेत्रफल निकाल सकते हैं, लंबाई गुने चौड़ाई आठ चौका बत्तीस सेंटीमीटर स्क्वायर। चौंतीस नंबर क्वेश्चन है, एक दो तीन चार पाँच में तीन के स्थानीय मान और अंकित मान में क्या अंतर है। स्थानीय मान स्थान के अनुसार इसका तीन सौ हो जाएगा, अंकित मान तीन घटा दीजिए तो टू नाइन्टी सेवन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी फाइव, निम्नलिखित में कौन सही नहीं है। छप्पन दशमलव सात किलो पाँच हजार छः सौ सत्तर ग्राम होगा। पाँच किलो ही पाँच हजार ग्राम हो जाता है तो छप्पन किलो पाँच हजार ग्राम कैसे होगा, ये गलत है। बाकी सब अपनी जगह सही है, आप मिला सकते हैं। छत्तीस नंबर क्वेश्चन है, चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या जैसे छः आठ दस और बारह से भाग देने पर प्रत्येक दशा में चार शेष बचे वह क्या होगा। आप जो है चार अंक की सबसे पहले सबसे बड़ी संख्या लिखें, उसमें चार शेष बचता है कितना, इतना से भाग देने पर, तो आप इतना का एल सी एम निकाल लीजिए, उससे भाग देने पर चार शेष बचता है, यानी इसमें चार जोड़ दे दीजिए, फिर उससे भाग दीजिए, आपको सही जवाब सामने आ जाएगा। इस प्रकार आप इसे सॉल्व करेंगे तो ऑप्शन सी आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी सेवन, नौ सौ इकसठ का वर्गमूल क्या होगा। वर्गमूल का मतलब होता है कि संख्या को आपस में गुना करने पर नौ सौ इकसठ प्राप्त होगा, वो है ऑप्शन बी। पूर्ण वर्ग संख्या है। चार ऑप्शन में पूर्ण वर्ग संख्या की पहचान करनी है। यहाँ एक सौ इक्कीस पूर्ण वर्ग है, यानी किसी संख्या को आपस में गुना करने पर प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अंश तथा हर का संबंध होता है। अंश तथा हर का संबंध परिमेय संख्या से होता है। चालीस नंबर क्वेश्चन है समान लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई वाली आकृति को क्या कहते हैं। ऐसी आकृति जिसमें लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई सब समान हो, घन कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इकतालीस से चौवालीस तक, इसमें जो है अगला पद तलाशना है पिछले पद के अनुसार। बारह दूना चौबीस होता है, बहत्तर दूना एक सौ चौवालीस हो जाएगा। प्रधानमंत्री जो होता है देश का प्रधान होता है, उसी प्रकार मुख्यमंत्री राज्य का प्रधान होगा। शिशु के जो बचपन की अवस्था है वो शिशुआवस्था है। प्रौढ़ यानी वयस्क की जो अवस्था है उसे प्रौढ़ावस्था कहते हैं। ए में एक जोड़ेंगे तो बी होगा, बी में दो जोड़ेंगे तो डी होगा, सी में तीन जोड़ेंगे तो एफ होगा। एक दो तीन के क्रम से आगे बढ़ रहा है। इसी प्रकार एल में एक जोड़ेंगे तो एम होगा, एम में दो जोड़ेंगे तो ओ होगा और एन में तीन जोड़ेंगे तो क्यू होगा। एम ओ क्यू सही जवाब ऑप्शन डी है। चौवालीस के बाद है पैंतालीस नंबर। नीचे कुछ समीकरण दिए गए हैं या एक प्रणाली के आधार पर हल किए गए हैं, उसी आधार पर अनुत्तरित समीकरण का सही उत्तर ज्ञात कीजिए। छः सात आठ को तीन छः छः लिखा गया है, पाँच छः सात को दो पाँच पाँच लिखा गया है, नौ चार छः को क्या लिखेंगे? सही जवाब होगा ऑप्शन डी। छियालीस नंबर क्वेश्चन है, एक दिन सुबह रीता सूरज की ओर चलना प्रारंभ करती है, यानी पूर्व की ओर चलती है, फिर वह बाएं मुड़ती है, फिर एक बार बाएं मुड़ती है, फिर कुछ देर चलने के पश्चात जो है वह दाएं मुड़ती है। उसका मुख अब किस दिशा में है? पूर्व की ओर चल रही थी, अभी किस दिशा में है? तो आप देख पा रहे होंगे जब कोई पूर्व की दिशा में चल रहा हो और दाएं मुड़ जाए तो वह उत्तर दिशा में होता है। सही जवाब है ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित विकल्पों में से वह शब्द चुनिए जो दिए गए अक्षरों के प्रयोग करके नहीं बनाया जा सकता। यानी ये जो चार ऑप्शन है इसमें कौन सा अक्षर है जो इस पोर्टफोलियो में नहीं है?
आप देख रहे होंगे आर I F T इसमें मौजूद है, आर दो ओ एफ भी मौजूद है, एफ ओ आर टी भी मौजूद है, लेकिन फोर टी को फोर टी को का इसमें सी अवेलेबल नहीं है। सही जवाब ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है अड़तालीस नंबर, अतिथियों को आशा का परिचय कराते हुए भास्कर ने कहा उसके पिता मेरे पिता के इकलौते पुत्र हैं। आशा भास्कर से किस प्रकार संबंधित है? पिता का इकलौता पुत्र जो होता है वह पुत्री होगा। सही जवाब है ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है सात व्यक्ति P Q R S T U V एक पंक्ति में खड़े हैं। वी दाएं ओर है इसके और बाईं ओर है क्यू के। वी जो है इसके दाईं ओर है और क्यू के बाईं ओर है। पी दाईं ओर है आर के, यू जो है क्यू के बगल में खड़ा है। टी जो है पी और एस के बीच में है, टी जो है पी और एस के बीच में है, पी जो है दाईं ओर है आर के। हमने इसे सजा दिया, बीच में कौन खड़ा है, तीन इधर से काट दीजिए, तीन इधर से काट दीजिए, बीच में आपको एस नजर आ रहा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है पचास नंबर, रीजनिंग का यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें जो है रिक्त स्थान के जगह क्या होगा। आप देख रहे होंगे कि ये जो क्रम है, पहला अंतिम को गुना करने पर बीच वाला आया है छः सत्ते बयालीस, दस और ग्यारह को गुना करने पर एक सौ दस आता है। इसी प्रकार आठ को नौ को जब गुना करेंगे तो बहत्तर आएगा, जो ऑप्शन डी में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आधुनिक कृषि का प्रतिकूल प्रभाव क्या है? आधुनिक कृषि की वजह से जल प्रदूषण हो रहा है, मिट्टी की कटाई हो रही है, जल भराव हो रहा है। सही जवाब ऑप्शन डी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है वाहन के धुएं से निकलने वाली जहरीली गैस कौन सी है? वाहन के धुएं से जो जहरीली गैस निकलती है कार्बन मोनोऑक्साइड सी ओ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है तिरपन नंबर, पर्यावरणीय क्षति को रोकने के लिए आप क्या करेंगे? अगर आप पर्यावरण को बचाना चाहते हैं तो पेड़ लगाइए, वनों की कटाई मत कीजिए, प्रदूषण पर नियंत्रण रखिए, यानी सभी कदम उठाइए। बायोगैस में क्या होता है? खासतौर पर बायोगैस में मुख्य रूप से मीथेन होता है, C H four. Next question है पचपन नंबर, संख्याओं को सीधा पिरामिड अनुपस्थित होता है। संख्याओं का सीधा पिरामिड कहाँ अनुपस्थित होता है? वह जो है जंगलों में होता है, क्योंकि जंगलों में जो होते हैं वो मांसाहारी पशु होते हैं, वो शाकाहारी को खाते हैं, उत्पादक को खाते हैं, सब एक दूसरे पर निर्भर होते हैं। पिरामिड सीधा नहीं बनता। एक कोयला भंडार जो आज मेरे लिए किफ़ायती नहीं है को हमारे डैश का हिस्सा माना गया है। ये जो कोयला भंडार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक कोयला भंडार जो हमारे लिए किफ़ायती नहीं है वो कोयला भंडार का हिस्सा है। वाहनों के धुएं से कौन सी जहरीली गैस निकलती है? तो कार्बन मोनोऑक्साइड। निम्नलिखित में किस क्षेत्र में सर्वाधिक विविधता है? मूंगे की चट्टान में सर्वाधिक विविधता है, बाकी कक्ष वनस्पति, शीतोष्ण वन, टैगा वन में कम विविधता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव गतिविधियों द्वारा पर्यावरण के प्रतिकूल परिवर्तन को क्या कहते हैं? इंसानी गतिविधि द्वारा जो पर्यावरण का प्रतिकूल परिवर्तन होता है उसे पारिस्थितिक क्षरण कहते हैं। ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? ओजोन दिवस सोलह सितंबर को मनाया जाता है।
क्वेश्चन है, ओजोन परत के टूटने में
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओजोन परत के टूटने में ओजोन सीधे प्रतिक्रिया करता है।
करता है। से
यह क्लोरीन परमाणु से प्रतिक्रिया करके ओजोन परत का क्षय करता है और पराबैंगनी प्रकाश जमीन पर आ जाती है।
ओजोन परत का क्षय करता है। क्वेश्चन नंबर बासठ है।
क्वेश्चन नंबर बासठ है, कौन से महत्वपूर्ण जैविक कारक हैं जो जैविक समुदायों की संरचना और संगठन को प्रभावित कर सकते हैं? यह जैविक कारक पोषक तत्व की उपलब्धता, मिट्टी का पी एच, प्रकाश की तीव्रता, वर्षा, हवा, तापमान, भविष्यवाणी, प्रतियोगिता, बीमारी, ये सभी है। इन सभी से हमारे जो है पर्यावरण का क्षय होता है, पर्यावरण प्रभावित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी थ्री, पारिस्थितिकी के बारे में निम्नलिखित सभी कथन सही है सिवाय, यानी हमें गलत कथन की पहचान करनी है। पारिस्थितिकी से संबंधित पहला कथन है कि यह पर्यावरण के जैविक अजैविक पहलुओं के बीच बातचीत का अध्ययन है, बिल्कुल सही। पारिस्थितिकी एक अनुशासन है जो प्राकृतिक चयन और विकासवादी इतिहास से स्वतंत्र है, यह भी अपनी जगह सही है। तीसरा है इकोलॉजिस्ट जीवों की आबादी और समुदायों का अध्ययन है, ये भी सही है। पारिस्थितिकी से संबंधित चौथा ऑप्शन है कि व्यक्तियों से पारिस्थितिक तंत्र तक संगठन के तेजी से व्यापक स्तर तक फैली हुई है, ये गलत है। अपरद खाद्य श्रृंखला शुरू होती है हरे पौधे से, घास से, मृत कार्बनिक पदार्थ से, फाइटोप्लांट से। खाद्य श्रृंखला की सर्व शुरुआत होती है हरे पौधे से, लेकिन अपरद लेकिन अपघटक खाद्य श्रृंखला की शुरुआत मृत कार्बनिक पदार्थ से होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अम्लीय वर्षा शब्द किसने गढ़ा? अम्लीय वर्षा शब्द गढ़ने वाले हैं रॉबर्ट एंगस स्मिथ। चिपको आंदोलन को बचाने के लिए शुरू किया गया था। चिपको आंदोलन किसको बचाने के लिए शुरू किया गया था? तो वन को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी सेवन, मादा एनोफिलीज मच्छर के काटने से कौन सी बीमारी होती है? मलेरिया। एक निश्चित निवास स्थान में पाई जाने वाली सभी विभिन्न प्रकार की जीवित चीजों सहित विविधता के प्रकार को क्या कहते हैं? एक निश्चित आवास स्थान यानी मैदान में, पहाड़ी इलाके में, पानी के अंदर जो जीवों के बीच विविधता पाई जाती है उसे बोलचाल की भाषा में प्रजाति विविधता कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बायोस्फीयर रिजर्व में एक को छोड़कर निम्नलिखित क्षेत्र आते हैं। बायोस्फीयर रिजर्व में कोर जोन आते हैं, कमांड जोन आते हैं, बफर जोन आते हैं, लेकिन गोलाकार क्षेत्र नहीं आते। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राकृतिक आवास के बाहर जैव विविधता के संरक्षण को क्या कहते हैं? प्राकृतिक आवास के बाहर अगर जैव विविधता का संरक्षण किया जाए तो वो पूर्व सीटू संरक्षण कहलाता है, एक सीटू संरक्षण कहते हैं। करंट अफेयर के कुछ क्वेश्चन है। केंद्रीय गृह मंत्री डैश ने इफ्को द्वारा निर्मित दुनिया का पहला नैनो डी ए पी लॉन्च किया। वर्तमान केंद्रीय गृह मंत्री जो हैं वो अमित शाह हैं। हाल ही में निम्न में किस राज्य के कूनो नेशनल पार्क में एक महीने में दूसरी बार चीता की मौत हो गई? अभी हाल ही में नामीबिया से चीता लाया गया है। मध्य प्रदेश में कूनो नेशनल पार्क में उस चीते की मौत हो रही है। एक महीने में दूसरे चीते की मौत हो गई है। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर है, उत्तरी मैदान के पश्चिमी भाग को किस नाम से जाना जाता है? उत्तरी मैदान का जो पश्चिमी भाग है वह पंजाब का मैदान, सिंधु का मैदान के नाम से जाना जाता है। श्रीनगर को लेह व लद्दाख से कौन दर्रा जोड़ता है? वह दर्रा है जोजिला दर्रा, वह श्रीनगर को लेह लद्दाख से जोड़ता है। भारतीय संविधान में सम्मिलित किस भाषा के लिए दो हज़ार ग्यारह तक ज्ञानपीठ पुरस्कार नहीं दिया गया? सिंधी भाषा के लिए दो हज़ार ग्यारह तक कोई ज्ञानपीठ पुरस्कार नहीं दिया गया। उसके बाद सिंधी भाषा को संविधान में जोड़ा गया, फिर इसके बाद भी इस भाषा में लिखित पुस्तक पर ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया जाने लगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में नौवीं अनुसूची परिवर्तित हुई। यह प्रथम संशोधन द्वारा भारतीय संविधान में नौवीं अनुसूची परिवर्तित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के पांडुलेखन समिति का निम्न में से कौन सदस्य नहीं था? संविधान का जो पांडुलेखन समिति था उसके सदस्य मोहम्मद असदुल्ला, के मुंशी, ए के अय्यर थे, लेकिन जवाहरलाल नेहरू नहीं थे। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर है, किस दिन हमारा संविधान लागू हुआ? छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में किस क्रांति का प्रभाव नहीं झलकता है? भारतीय संविधान की जो प्रस्तावना है उसमें फ्रांसीसी क्रांति, अमेरिकी क्रांति, बोल्शेविक क्रांति का प्रभाव झलकता है, लेकिन चीनी क्रांति का नहीं। भारतीय संविधान जो लिखा गया था इन सब देशों के संविधान को देखकर लिखा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरुणाचल हिमालय का फैलाव कहाँ तक है? अरुणाचल में हिमालय का फैलाव जो है वह भूटान हिमालय से दीपू दर्रे तक है। एक विज्ञान शिक्षक श्वसन विषय पढ़ाने के बाद परीक्षा आयोजित करता है और देखता है कि अधिकांश छात्र श्वसन और श्वास के बीच अंतर को ही नहीं समझ पाते हैं। इसका कारण क्या है? इसका कारण यह है कि वह कक्षा में अवधारणाओं को प्रभावी ढंग से संबंधित करती है। श्वसन और श्वास के बीच जो अंतर है शिक्षक समझाने में असफल रही है। इसका कारण है अवधारणाओं को प्रभावी ढंग से समझाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है बिरासी नंबर, निम्नलिखित में कौन सी भोजन बनाने की विधि सबसे अच्छी है? भोजन बनाने की सबसे अच्छी विधि यह है कि सब्जियों को अच्छी तरह से धोएं फिर काटें, क्योंकि सब्जी में विटामिन सी होता है, विटामिन बी होता है, विटामिन बी और सी पानी में घुलनशील हैं। अगर आप सब्जी को काटेंगे फिर धोएंगे, इसका मतलब है कि आपने विटामिन को पानी में धो दिया, बहा दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है तिरासी नंबर, पर्यावरण अध्ययन की शिक्षिका वायु केस इसे पढ़ाते समय वह प्रदर्शित करना चाहती है कि हवा भार वहन करता है और स्थान घेरता है। उनके सहयोगी उन्हें इस उद्देश्य के लिए निम्नलिखित चार अलग अलग गतिविधियों का सुझाव करते हैं। खाली बाल्टी बीकर को पानी की सतह से ऊपर रखें और नीचे ढकेलें। रस को भूसे से छानना, गुब्बारे को फुलाना, दो भरे हुए गुब्बारों को एक छड़ से बांधकर अंदर लाएं, फिर एक गुब्बारे को फोड़ दें। दोस्तों हवा स्थान घेरता है, इसमें भार होता है। ये जो है पहला और चौथा स्पष्ट कर रहा है। गुब्बारे में हवा होता है, खाली बाल्टी में भी हवा है, जिसकी वजह से पानी के अंदर बाल्टी का भार बढ़ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायु प्रदूषण विषय को पढ़ाने के लिए चार अलग अलग विज्ञान शिक्षक चार प्रकार की शिक्षण विधियों का उपयोग करते हैं, तो कौन सी विधि सर्वाधिक उपयुक्त है? चार अलग अलग शिक्षण विधि है, इसमें सबसे उपयुक्त शिक्षण विधि का चयन करना है। छात्रों को वायु प्रदूषण पर एक वृत्त चित्र दिखाना है। वायु प्रदूषण पढ़ा रहे हैं, अगर वायु प्रदूषण पर वृत्त चित्र दिखाएंगे तो छात्र जो है आसानी से समझ पाएंगे, उसे अपने जीवन से जोड़ पाएंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है पचासी नंबर, एक शिक्षक एक तनावग्रस्त बच्चे की पहचान कर सकता है जब बच्चा निम्नलिखित व्यवहार प्रदर्शित करता है। जो तनावग्रस्त बच्चा होता है वह आक्रामक व्यवहार रखता है। छियासी नंबर क्वेश्चन है, यदि किसी बच्चे की मानसिक आयु पांच वर्ष है, वास्तविक आयु चार वर्ष है, तो बच्चे की बुद्धि कितनी है? मानसिक आयु और वास्तविक आयु के आधार पर आप उसकी बुद्धि लब्धि निकाल सकते हैं। फॉर्मूला होता है मानसिक आयु बट्टा वास्तविक आयु गुने एक सौ। जब आप चार से भाग देंगे सौ को तो पच्चीस आएगा, पच्चीस से पांच को गुना करेंगे एक सौ पच्चीस आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किशोरावस्था आदर्शों की अवस्था है, सिद्धांतों के निर्माण की अवस्था है, साथ ही साथ जीवन का सामान्य समायोजन भी है। यह कथन किसका है? यह कथन जो है जीन पियागेट का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानसिक विकास का संबंध नहीं है। मानसिक विकास का संबंध शिक्षार्थियों का वजन और ऊंचाई से है, तर्क निर्णय से है, स्मृति विकास से है, धारण क्षमता से है। मानसिक विकास का संबंध जो है तीनों से है, लेकिन ऑप्शन ए से नहीं है, इसका संबंध वृद्धि से है। मानव शरीर में हड्डियों की न्यूनतम संख्या कब होती है? मानव शरीर में हड्डियों की न्यूनतम संख्या वयस्कता में होती है। बच्चे की जो हड्डी होती है वो ज्यादा होती है वयस्क के मुकाबले, बाद में हमारी हड्डियां कम हो जाती है। किशोरावस्था की प्रमुख समस्या क्या है? किशोरावस्था की प्रमुख समस्या है समायोजन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भाषा सीखने का सही क्रम क्या है? हम जो भाषा सीखते हैं सबसे पहले सुनते हैं, फिर बोलते हैं, फिर पढ़ते हैं, फिर लिखते हैं। कुछ प्राथमिक स्तर पर भाषा सीखने सिखाने की प्रक्रिया में डैश की उपेक्षा बिल्कुल नहीं की जा सकती। कुछ प्राथमिक स्तर पर भाषा सीखने सिखाने की जो प्रक्रिया है इसमें इस बात पर निर्णय नहीं लिया जा सकता कि बच्चों की भाषिक पृष्ठभूमि बेहतर है। सही जवाब ऑप्शन बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राथमिक स्तर पर कौन सी गतिविधि बच्चों की मौखिक अभिव्यक्ति के विकास में सबसे कम प्रभावी है? बच्चों की मौखिक अभिव्यक्ति यानी बोलने का कम से कम अवसर देना, वो है कहानी के शब्दों को दोहराना। बच्चों को मन से सोचकर बोलने का अवसर नहीं दिया जा रहा है, ये सबसे कम प्रभावी है। मुहावरे और लोकोक्ति का प्रयोग के संदर्भ में कौन सा कथन उचित है? मुहावरे और लोकोक्तियों का अधिक से अधिक प्रयोग करना चाहिए क्योंकि यह भाषा प्रयोग को प्रभावी बनाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीता ने सभी बच्चों को एक अनुच्छेद दिया जिसमें प्रत्येक पांचवें शब्द की जगह रिक्त स्थान था जिसे बच्चों को भरना था। नीता ने किसका प्रयोग किया? बच्चे को जो है सोचने का अवसर दिया जा रहा है, चार अनुक्रम को देखकर पांचवा तलाशने का अवसर दिया जा रहा है। ये जो होता है क्लोज परीक्षण होता है। बच्चों में और के माध्यम से लेखन कौशल का विकास किया जा सकता है रेखांकन और चित्रांकन द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पठित अंश पर प्रश्नों का निर्माण करवाने से बच्चों की पढ़कर समझने की योग्यता का आकलन होता है। सही जवाब है ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भाषा तब सबसे सहज और प्रभावी रूप से सीखी जाती है जब भाषा प्रयोग की क्षमता प्रमुख उद्देश्य हो। मुहावरे और लोकोक्तियों का प्रयोग करना जो होता है भाषिक अभिव्यक्ति को प्रभावी बनाता है। दोस्तों ये थे सौ प्रश्न जो दक्षता परीक्षा के टेस्ट पेपर टू से लिए गए थे। दक्षता परीक्षा का अनऑफिशियल क्वेश्चन पेपर है ये, और इससे परीक्षा में प्रश्नों के आने की काफी संभावना है। दोस्तों इसी तरह के पांच टेस्ट पेपर हमने जारी किए हैं जिसे आप seven six three one three one four nine four eight पर Call Whatsapp करके प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.